Hello students, today I am going to explain next pages of the chapter number 10 Mini's Kitchen Garden. Come to the chapter. Now run and get some paper pen and cellophane ordered Ma. माँ ने कहा कि कुछ पेपर्स और पेन और या सेलो पेन ले लो। किसके लिए? ये ऑर्डर दिया उसकी माँ ने। किसके लिए? मिनी वॉज सरप्राइज। मिनी को बहुत सरप्राइज हुआ कि ये क्यों मांग रही हैं, उन्हें क्या ज़रूरत पड़ रही है। What for she asked. उसने पूछा किसके लिए चाहिए ये। माँ एक्सप्लेन, माँ ने क्या एक्सप्लेन किया? It is necessary to label the pots to know what we have planted and when it it is planted. यानी ये ज़रूरी है कि हम ये पॉइंट करके रखें कि हमने किस गमले में या जो हमारा पॉट था उसमें कौन सा प्लांट डाला है और वो कब लगाया, जिससे कि हमें उसके बारे में पता चल जाए कि वो कब उसका ग्रो होगा। Ma place the labels according to the seed sown. जहाँ पर जगह बना बता दिया उन्होंने जहाँ पर पौधे को उन्होंने सीड को लगाया था। Covered the label with the cellophane sheet and carefully secure the whole thing around the pot. और अच्छे से उसे साफ कर दिया और सिक्योर कर यानी उसको फिल कर दिया। Then she wiped all और तब उन्होंने क्या किया, सबको वाइप करके क्लीन करके उसको लेके took them to the kitchen window और उसको पॉट को उठा के जिसमें सीड डाला था उसको किचन विंडो पर रख दिया। She explain that warm and sunlight were necessary for the seed to sprout into new plants. ये ज़रूरी होता है धूप और जो है हवा मिलनी चाहिए, उसको वाटर भी मिलना चाहिए जिससे कि उसमें से न्यू प्लांट आए। Mini was very excited. Mini बहुत एक्साइटेड थी। She was waiting eagerly for the seeds to sprout. वो बहुत जल्द वेट कर रही थी कि कब इन सीड में से स्प्राउट निकले या छोटे छोटे जो हैं वो प्लांट निकलेंगे। Next, the next day before going to school, अगले दिन स्कूल जाने से पहले मिनी चेक द पॉट्स. अगले दिन वो क्या किया उसने, पॉट्स को चेक किया कि उसमें से जो छोटा सा प्लांट निकला है या नहीं। शी वॉज डिसअपॉइंटेड, बड़ा दुख हुआ उसे। No plants had come out of the, यानी अगले दिन उसमें से कोई प्लांट नहीं आया। In school she told her friends about the pots. अपने स्कूल में भी अपने पॉट्स के बारे में उसने बताया कि हमने पॉट्स के अंदर सीड डाले हैं। थ्री डेज पास, तीन दिन के बाद Mini by now was impatient. अब वो तो उसको यानी तसल्ली नहीं मिल रही थी, वो चाह रही थी जल्दी से उसमें से प्लांट आ जाएं और मैं देख पाऊँ। She would watch the pots every now and then. वो हर दिन देखती थी पॉट में कि उसमें से प्लांट निकले हैं या नहीं। ऑन द फोर्थ डे, यानी fourth day Mini saw a pale, Mini ने क्या देखा वहाँ पर fourth day, saw a pale Play pale green thing in the mustard pot. Mustard वाले पॉट में उसे कुछ येलो कलर की सी एक पीले पीले हल्के कलर की कुछ चीज़ दिखाई दी। Ragi and coriander were also sprout. रगी के और कोरिएंडर के भी सीड जो है स्प्राउट हो रहे थे, उसमें से छोटे छोटे प्लांट जैसे निकल रहे थे। She ran to Ma and dragged her to the kitchen. भागती हुई अपनी मदर के पास जाती है और उन्हें किचन में लेकर आती है। क्या करने के लिए? वो उसमें से पॉट में से प्लांट दिखाने के लिए। Ma took at this, the plant are so tiny. Ma look at this, माँ देखो इनमें से प्लांट कितने छोटे छोटे प्लांट हैं। I can't believe we have actually grown them here. मुझे यकीन ही नहीं हो रहा कि हमने प्लांट्स उगा लिए हैं और उसमें से छोटे छोटे प्लांट आ चुके हैं। Is is not it wonderful. वो कहती है इसमें कोई सरप्राइज नहीं है, वंडर नहीं है, वो तो आने ही थे। Mini jumped with excitement. Mini खुशी के मारे उछलने लग, उछलने लगती है, जंप करने लगती है। Ma kept smiling. She told Mini to sprinkle a little water on the seedling. माँ कहती है कि ठीक है, अब थोड़ा सा पानी इन पौधों में छिड़क दो। In in few days the seedling had grown big. थोड़े ही दिन में जो सीडलिंग थे, छोटे छोटे प्लांट थे, वो बड़े हो जाते हैं। Mini Mini these pots are very small. माँ क्या कहती है, मिनी ये जो पॉट हैं बड़े छोटे छोटे हैं और प्लांट बड़े होंगे तो हमें इन्हें कहीं बाहर लगाना चाहिए। We will have to take the plant out and plant them in the garden. Ma advise her. माँ क्या एडवाइस देती है उसे कि हमें यहाँ से ले जाके इन्हें, क्योंकि ये प्लांट आगे चल के बड़े होंगे और इसमें ये ठीक से नहीं हो पाएँगे, तो वो कहती है कि अब हमें इन्हें गार्डन में ले जाके लगा देने चाहिए। Ma cry carried the plants down their garden. माँ उन प्लांट्स को लेके गार्डन में जाती हैं। She dug little patches at the soil और थोड़ी थोड़ी जगह मिट्टी में से ज़मीन में खोद देती हैं उनको लगाने के लिए। वाटर देम और पानी लगाती हैं। एडेड सम मैन्योर और थोड़ा सा खाद भी उनमें डाल देती हैं। She then planted the tiny plants. तब वो छोटे छोटे पौधे उनमें लगा देती हैं। One by one leaving a gap of about six inches, एक दूसरे के यानी सिक्स इंच का गैप छोड़ के। Between them she told Mini not to disturb the plant. और क्या कहती हैं, इस बीच में तुम इन्हें डिस्टर्ब नहीं करोगी प्लांट्स को, ये नहीं है बार बार इन्हें ज़मीन में से निकालो मिट्टी में से और फिर फिर से लगाओ या कोई भी ऐसा काम नहीं करोगी। सम डेज पास्ट, कुछ दिन निकलने के बाद coriander leaves were now ready to be pluck. Coriander की धनिए की जो पत्तियां होती हैं वो तोड़ने के लिए रेडी हो जाती है, यानी काफ़ी बड़ा बड़ा जो है धनिया जो है बड़ा हो जाता है। Ma didn't Did that gently and wash the leaves before using them in cooking food. माँ आराम से उन्हें तोड़ती हैं और कुकिंग करने से पहले उन्हें अच्छे से क्लीन करती हैं। फूड स्मेल डिलीशियस, बहुत अच्छी खुशबू आती है। ताज़ा धनिया अपने यहाँ से तोड़ती हैं लीफ उसकी। Mini was proud that she had grown them in her garden. Mini को बहुत अच्छा प्राउड फील होता है कि वो जो कोरिएंडर लीफ हैं उनके गार्डन में ही उन्होंने लगाई हुई हैं। The mustard plant the mustard plant kept growing but the ragi and wheat did not show much growth. Mustard plant भी उग जाता है लेकिन रगी का और इसका वीट के प्लांट अभी ज़्यादा बड़े नहीं हो पाए थे। Mini had to wait. Mini अब क्या करती है? Mini had to wait for a few months before they they flowered and produce seeds. अब काफ़ी दिनों तक वेट करती है जब उनमें से फूल निकलते हैं और उसके सीड भी आने लगते हैं। But she didn't mind the waiting, लेकिन वो वेट कर लेती है, माइंड नहीं करती है, क्योंकि बाकी के कुछ प्लांट तो आ ही गए थे, अब कुछ को बड़े होने का वेट वो करती है। आफ्टर ऑल पेशेंस पेज, आखिरकार वो धैर्य रखती है, पेशेंस रखती है और वो पेशेंस भी उसका पूरा होता है, बाकी के और जो भी प्लांट्स थे उसमें भी सीड आ जाती है। So I have completed this chapter today. I will provide you work of this chapter also through PDF.